नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel civil engineering practical knowledge में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो है काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और दोस्तों जो है हम अपनी जो है किचन बनाते समय काफ़ी जो है पैसा खर्च करते हैं। हमारा जो है किचन में लाखों रुपए लग जाता है। हम Modular kitchen बनवाते हैं, उसमें जो है अच्छे से अच्छे जो है आर ओ गीज, गीज़र वगैरह लगवाते हैं, चिमनी लगवाते हैं, तो हमारा जो है वो लाखों खर्चा होता है। तो उसी से रिलेटेड जो है फ्रेंड्स हमारा आज का जो टॉपिक ये होने वाला है, ताकि जो हमारा जो है फ्रेंड्स हम जो खर्चा कर रहे हैं वो वेस्ट ना हो और जो हमारा हमारी जो किचन है, हमारा जो घर है वो अच्छा बनकर निकल कर आए। तो सबसे पहला है हमारे पास कि ये हमारा जो पॉइंट होने वाला है वो है कि जो किचन के फ्लोर की जो लेवल है उससे उससे लेकर जो काउंटर का हमारा फ्लो फिनिश लेवल है उसकी जो हाइट है वो बत्तीस इंच रखनी चाहिए। मतलब कि जो हम, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे इमेज में दिखा रहा हूँ, उस किचन का जो फ्लोर लेवल हो गया और उससे जो है हमारे जो काउंटर की हाइट हो गई वो हमें कितनी रखनी है, वो बत्तीस इंच के करीब जो है रखनी है। अब फ्रेंड्स हमें ये इतनी क्यों रखनी है, क्योंकि जो हमारा जो ये जो जो है एक तरीके से स्टैंडर्ड है और लेडीज़ की हाइट थोड़ी जो है कम होने के कारण जो है जो है फ्रेंड ये स्टैंडर्ड बनाया गया है, क्योंकि उन्होंने जो है सारा काम वो है वो काउंटर के ऊपर ही तो करना है। उन्होंने रोटियां बेलनी है, रोटियां सेकनी है, वो सारा काम जो है उसके ऊपर ही करना है। और साथ ही साथ जो बर्तन धोने का भी जो काम है वो काउंटर के हिसाब से ही तो वहाँ पर जो है सिंक लगेगा, उस हिसाब से वो काम किया जाएगा। अब दूसरा पॉइंट ये है फ्रेंड हमारे पास ये निकल कर आता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और मोस्टली आजकल जो हम हम जितनी भी Modular kitchen बनवाते हैं उसमें मैंने ये देखा है, जो हमारा जो बर्तन का स्टैंड है वो सिंक के ऊपर ही होना चाहिए। जो हमारा बर्तन का स्टैंड है वो सिंक के ऊपर क्यों होना चाहिए दोस्तों? जब भी हमारे बर्तन धोने के बाद जब उन्हें उन्हें सुखाते हैं तो उनमें से कुछ ना कुछ जो है वो पानी में टपकता रहता है। अब अब हमारा जो स्टैंड कहीं और लगा हुआ होगा तो दोस्तों उससे क्या होगा कि हमारी जो हमारा जो काउंटर है उसके ऊपर जो है पानी गिरेगा और हमारी जो है किचन बार बार जो है वो गंदी होगी, उसे बार बार पोंछना पड़ेगा उस पानी को। इसीलिए फ्रेंड हम जो है जो सिंक के ऊपर ही जो है वो अपना जो है बर्तन का स्टैंड लगा देंगे, ताकि जो भी उसमें से उसमें जो है हम जब जो बर्तन रखेंगे तो उसका जो पानी टपकेगा वो सीधा सिंक में जाकर गिरेगा, जिससे हमें जो है उसे बार बार पोंछने की लोड़ नहीं पड़ेगी। अब तीसरा जो पॉइंट है फ्रेंड, जो इलेक्ट्रिक की फिटिंग कराते समय जो हमें ध्यान रखना है कि हमें जो पावर सॉकेट्स कहाँ कहाँ देनी है। तो दोस्तों हमें जो पावर सॉकेट है वो सबसे पहले एक आरओ के लिए देनी है। और दोस्तों यहाँ पे हम हमारा क्या होता है कई बार कि हमारा हमारा जो है वो खर्चा घर बनवाते वक्त काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। तो हमारा माइंडसेट ये हो, हो जाता है कि यार वो पैसे तो इतने ज़्यादा है नहीं, अब आरओ वगैरह कहाँ से लगवाएंगे तो क्या होगा। कई हैं, कईयों कईयों के साथ ऐसा होता है और कईयों का क्या होता है फ्रेंड, उन्होंने एक सेपरेट करके पहले से ही इतना पैसा साइड में रख दिया होता है कि भाई हमारा घर बनाने में इतना पैसा लगेगा तो ये सारी चीज़ें हम हम जो है प्रॉपर लगवा लेंगे। अब फ्रेंड्स ये दुनिया है, इसमें अलग अलग तरीके के कई लोग हैं और हर तरीके का लोग जो है वो अपने आपके अपनी कैपेसिटी के हिसाब से जो है वो अपना घर बनवाते हैं, जितना वह अपना खर्चा कर सकते हैं, अपने बजट के हिसाब से जो है वो घर बनवाते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड हमें जो है एक पावर सॉकेट देनी है, वो देनी है आरओ के लिए। दूसरी पावर सॉकेट है वो फ्रेंड्स हमें देनी है गीज़र के लिए।
क्योंकि गीज़र भी फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जब भी सर्दियों में बर्तन वगैरह धोने होते हैं तो फ्रेंड ठंडे पानी से बर्तन धोना काफ़ी मुश्किल होता है। इसलिए फ्रेंड्स अपने जो घर की लेडीज़ हैं, जो औरतें हैं, उनका ख्याल रखते हुए हमें जो है गीज़र का पॉइंट ज़रूर देना है, ताकि जब भी हम इन फ्यूचर हमें जो गीज़र लगवाना है तो उसमें कोई प्रॉब्लम ना आए, कोई भी हमें जो है वायरिंग, इलेक्ट्रिक वायरिंग जो है वो दोबारा ना करानी पड़े। हमारा पॉइंट होगा, हम गीज़र फिट कराएंगे, सीधा स्टार्ट। तीसरा है कि अब दोस्तों हमें जो है मिक्सर ग्राइंडर के लिए मिक्सी फ्रेंड चलनी होती है, उसके लिए इंडक्शन चूल्हे के लिए इंडक्शन चूल्हा जो है फ्रेंड्स काफ़ी यूज़ किया जाता है। आजकल बहुत सारे घरों में जो है इंडक्शन चूल्हा यूज़ किया जाता है। फिर फ्रीज़र है, फ्रीज़र दोस्तों पहले जो होता था कि ये हम जो है गैल उसमें गैलरी वगैरह में रख देते थे, तो अब जो है फ्रेंड्स ये जो है वहाँ पे लॉबी में जो है वो नहीं रखा जाता। अब ये फ्रेंड जो है मेनली हर घर में जो है फ्रीज़र है जो वो किचन में ही रखा जाता है, ताकि जो भी वो सामान वगैरह निकालना होता है वो आसानी रहे। तो इसके लिए भी फ्रेंड्स हमें जो है फ्रीज़र को जो है हमें किचन में ही रखना है और उसके लिए एक पॉइंट भी देना है। अगर आप किचन का साइज़ ज़्यादा ही छोटा है तो आप फ्रेंड लॉबी में रख सकते हैं, नहीं तो आपको फ्रीज़र जो है वो किचन में ही रखना चाहिए। पांचवा पॉइंट है चिमनी। अब चिमनी फ्रेंड्स जो है बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गर्मियों में फ्रेंड इसका पता लगता है जब जो है जब हम तड़का वगैरह लगाते हैं या फिर जब हम कहें कि जो हीट इकट्ठी हो जाती है घर के अंदर गर्मियों में, तो उसके लिए फ्रेंड चिमनी काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि एकदम से जो है गर्मियों में जो है घर जो है वो गर्म हो जाता है और तड़का वगैरह जो पूरे घर में तड़का फैल जाता है, तो इसलिए चिमनी होना भी बहुत ज़रूरी है। इसलिए इसका एक पावर जो है सॉकेट ज़रूर हमने रखानी है। अब चौथा जो फ्रेंड पॉइंट है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमें जो है आरओ है, आरओ को भी जो है हमें उसे सिंक के ऊपर ही लगवाना है। अब आज के टाइम में फ्रेंड्स क्या होता है कि आरओ जो है हमारा सिंक के ऊपर लग जाता है और उसके ऊपर जो है हमारे पास जो है वो कैबिनेट उसकी बन जाती है और वो एक तरीके से बंद हो जाता है, कवर हो जाता है। सिर्फ उसकी जो टैप है वो हमें नीचे दिखाई देती है, हम उसमें पानी लेते हैं। अब फ्रेंड्स इसमें होता है क्या है कि जो भी हमें जो है बोतलें भरनी होती हैं पानी की, वो पानी की बोतलें भर के हमें फ्रिज में लगानी होती हैं, या फिर जो हमें हमारा जो है हमें अपनी जो बोतलें हैं वो जो है फ्रिज में लगा दी भर के, तो उसमें से कुछ ना कुछ तो पानी नीचे गिरेगा ना फ्रेंड। अब ये अगर कहीं सेल्फ के ऊपर लगा होगा, कहीं काउंटर के ऊपर लगा होगा, तो वो सारा पानी नीचे गिरेगा, फिर आपको तो है उसे दोबारा से पोंछना पड़ेगा। अगर सिंक के ऊपर होगा तो आपको पोंछने की कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। इसलिए जो है फ्रेंड हमें जो है आरओ है उसके ऊपर, उसको जो है सिंक के ऊपर ही जो है वो लगवाना चाहिए। अब हमारे पास फिफ्थ पॉइंट फ्रेंड्स है कि जो हमारे पास जो किचन की जो खिड़कियाँ हैं वो हमें जो है वो बड़ी बड़ी रखनी है। अब ये दोस्तों क्यों रखनी है बड़ी बड़ी, क्योंकि आप देखेंगे कि जब भी गर्मियों में जब हम का, काम करते हैं तो जो किचन में खड़े होकर काम करता है, आप उससे पूछिए कि भाई उसे कितनी गर्मी लगती है, तो वेंटिलेशन अच्छा हो, घुटन सी उसमें महसूस ना हो, इसीलिए जो फ्रेंड्स किचन में जो है खिड़कियां हमें जो है वो बड़ी बड़ी ही रखनी है। अब इसके साथ एक और चीज़ ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो किचन में खिड़कियां तो बड़ी बड़ी रखनी है, लेकिन चूल्हे के सामने खिड़की जो है वो नहीं रखनी है। अब क्यों नहीं रखनी है, क्योंकि फ्रेंड्स वहाँ पे हमारी जो है वो चिमनी की फिटिंग हो गई। फिटिंग तो फ्रेंड्स जैसे तैसे करके हो जाएगी अगर आपकी जो है वो खिड़की वहाँ पे होगी तो, लेकिन वो उस तरीके से जो है प्रॉपर वर्क नहीं कर पाएगी जिस तरीके से चिमनी को काम करना चाहिए। उसके लिए फ्रेंड्स जो है वहाँ पे उसका जो है वो दीवार को होना ही ज़रूरी है। खिड़की के वहाँ पे होने से बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आएगी, इसलिए वहाँ पे हमें खिड़की देनी ही नहीं है।
इसलिए दोस्तों हमें जो है इस पॉइंट को भी, ये बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे किचन बनवाते वक्त ज़रूर ध्यान रखना है। अब हमारे पास जो सेवन्थ पॉइंट है वो ये है कि फ्रेंड्स जो किचन में जो है, जो स्टोरेज के लिए कैबिनेट फ्रेंड जरूर बनवानी है। अब फ्रेंड्स क्या होता है, हम किचन बनवा लेते हैं, सेल्फ बनवा लेते हैं, मार्बल जो है ग्रेनाइट लगा देते हैं, अब सामान उसमें ऐसे ही खिलरा पड़ा रहता है, वैसे ही बिखरा हुआ रहता है हमारे पास जो सामान है। उससे फ्रेंड जो है किचन जो है वो काफ़ी ख़राब लगती है, काफ़ी जो है गंदी सी लगती है, वो राशन की दुकान ज़्यादा लगती है और किचन कम लगती है। तो इसलिए फ्रेंड प्रॉपरली मैनेज हो, किचन अच्छी और साफ़ सुथरी दिखे, तो इसके लिए हमें जो है फ्रेंड कैबिनेट जरूर बनवानी है। चाहे हम कम बनवाएं, थोड़ी ही कैबिनेट्स बनवाएं, चार पाँच ही कैबिनेट बनवाएं, पर हमें जो है वो कैबिनेट जो है वो ज़रूर से ज़रूर बनवानी चाहिए। अब दूसरा फ्रेंड्स ये है कि जो हमारे पास जो किचन के काउंटर पे जो है हमें कौन से जो है वो मार्बल या टाइल्स लगवाने चाहिए। अब किचन में हो गया या किचन काउंटर पे हो गया, हमें जो है फ्रेंड वो सफ़ेद मार्बल या कहें कि वाइट मार्बल या वाइट टाइल जो है वो यूज़ नहीं करनी है। और दोस्तों वाइट टाइल जो है, वाइट मार्बल क्यों नहीं यूज़ करना है, क्योंकि ये फ्रेंड काफ़ी जल्दी जो है आप देखेंगे कि जैसे हम जो भी वाइट पैंट पहनते हैं या कुछ भी जो है फ्रेंड्स, हम अगर कोई शूज़ हम जो है स्पोर्ट्स शूज़ टाइप वाइट ले लेते हैं तो वो काफ़ी जल्दी जो है वो गंदे होते हैं। तो इसीलिए फ्रेंड्स ये जो है अब किचन में तो सारा काम ही जो है फ्रेंड हमें जो है तेल का और तड़का लगाना है और कभी कुछ जो है उसमें गिर गया तो वो काफ़ी जल्दी जो है वो गंदी होती है और वो गंदी दिखती है। अगर आपकी इच्छा है तो आप लगवा सकते हैं, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप लगवा सकते हैं। वैसे जो है प्रेफरेंस नहीं दी जाती है, आपको जो है वो डार्क कलर जी हो है, जो डार्क कलर है वही यूज़ करने चाहिए। मार्बल जो है टाइल्स हैं या ग्रेनाइट है वो डार्क कलर की ही जो है वो किचन में यूज़ की जाए तो अच्छा रहेगा। तो दोस्तों ये थे कुछ पॉइंट जो कि किचन बनवाते समय हमें जो है वो ध्यान रखने चाहिए और ये काफ़ी फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको ये पॉइंट हमेशा जो है किचन बनवाते टाइम ध्यान रखना है, जिससे कि आपका जो लाखों का जो खर्चा होगा वो सही बैठेगा और आपको जो है आउटपुट जो है उसकी अच्छी निकल कर आएगी। तो I hope friends आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, अच्छी लगी हो तो जरूर लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank for watching. Vande Mataram, जय हिंद।